आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमश्कार मैं हूँ त्रशला यादो आप देख रहे हैं प्राइम टीवी आये रूख करते हैं इस वक्त की कुछ खास खबरों की और वरार्सी के हर हुआ पीच्छी सेंटर में और चक निरिक्षड करने डिप्टी सीम रुजो स्पार्थक पहुचे और चक निरिक्षड के दवरान डिप्टी सीम रुजो स्पार्थक ने प्रभारी चुकित्सा अधिकारी को जम कर फटकार लगाई पता दे कि निरिक्षड के दवरान डिप्टी सीम के प्रभारी चुकित्सा अधिकारी सवालों का जवाब नहीं दे पाए आप तस्वीरे देख सकते हैं कि किस तरह से एक्शन मोड में डिप्टी सेम खुद गाड़ी चला करके पहचे और उन्होंने वहाँ पर जाकर डॉक्टरों से भी सवाल किया उन्होंने ओचक ने रिक्षड किया जा जा लिया पीएटची सेंटर का और जो भी कम्या थी उसको लेकर डॉक्टरों को फटकार भी लगाई है उत्रा के उपमुख्य मंतरी केशवब प्रिशाद मौर ने पी डबलूडी गेस्ट हाउस में जनता दरबार लगा है जोहां डिप्टी सीम केशवब प्रिशाद मौर के साथ जलाधिकारी नवनीत सिंग चेहर और स्पी डॉक् में मौझूद थे इस मौके पर भारी संख्या में फरियादी अपनी फरियार लेकर पी डबलूडी गेस्ट हाउस पहुचे यूपी में बहुचा समाज पार्टी प्रमुक मायवती ने प्रधान मंत्री बनने के एक्षा जाहिर करने के बाद राजनीतिक चर्चा तेज हो गई है वहीं बीजबी सांसा सौक्षी महराज ने बस्पम प्रमुक मायवती पर बोलते हुए कहा कि अगर मायवती जुन्दा है तो बीजबी के कारण नहीं तो समाजवादी पार्टी कब की उनको मार डाली थी वहीं उन्होंने श्वपाल और अखलेश यादव पर भी बोलते हुए कहा कि यह उनका पारिवारिक मामला है हम लोग तो इतनारियस्त पूजनते रवंते तत्य देवता नारी शक्ति का बहुत शम्मान करते हैं और शम्मान करते भी रहे हैं इसस तो यह है कि इस कुम्ती किनारे पर हम बेचे हुए हैं अगर इस दुनिया में मायवती जिंदा है तो केवल और केवल पार्टी का हैं लेकिन सोच तो व्यक्ति का अपना अधिकार है तो अपने भी अच्छे से अच्छे देखने चाहिए परन्त प्रियों समझदार हैं कि उन्हीं 2020 कर चुनाव में खुलेयाम उन्होंने कहा था कि समाजबादी पार्टी से हमाज़ लाउड स्पीकर विबात पर उत्तर प् के बाद फिर से इस मामले पर समिक्षा की जाएगी और जहां भी कोई कारेवाई बच्ची हुई है वहां कारेवाई की जाएगी चले आपको सुनाते एसे इस होम के ये बयान हम एक आदेश उच्चनाले ने दिया था कि इसकी एक नियमावली बनाई है तो पिछले समय में जो है उच्चनाले के आदेश ने विस्तरक नियमावली और नियम बनाए गए जिससे की नियमों के अंतर के खारवाई हो और अब सुप्रीम कोप ने भी यूपी के गैंस्टर में मलबूत प्रभापड़ा है कई जल्बनों ने अच्छा काम किया है जिन जल्बनों ने अच्छा काम नहीं किया है उनको भी पुला खबर आगरा से हैं जोर रेलवे के राज़ोमंडी स्टेशन परिस्त प्राचीन माचामुंडा देवी मंदिर को वस्थापित करने की नोटिस चुस्पा करने के बाद भक्तो और हिंदुवाती संगठनों में उबाल देखने को मिल रहा है वही बंदिर को हटाने को लेकर र आज हमें बड़ी खुसी हुई यह जान करके कि हमारे सामने जो है खंडेल वाल दी आई हैं बड़े हर्स की बात है और मुस्लिम समाथ की तरफ से उन्होंने हमें समर्थन दिया लेकिन माता रानी की क्रपा है कि ऐसी नौमत ही नहीं आएगी कि हमें किसी भी संगठन की अब भरोसा है डियम साब पर आज पेपर उन्होंनों निकाला है बीज का रास्ता और रही बात मंदिर की तो मंदिर तो किसी की मत पर हट रही नहीं और आज तक जिसने मैया को हटाया मैया ने अपने आप उसकी बश्का रही सुस्मानी है और हम इस मंदिर के कुछ नोटिस चस्पा किया गया था जो कि गलत है इसको किसी प्रकार का नोटिस ने वापस लिया जाए और हम इसे आज आस्वसन दिया है कि हम इसे वापस ले रहा है और हम मीटिंग बठार करके इसका हल करेंगे मंदिर आस्था की बात है श्रद्धा की बात है विश्वास की बात है लाखों लोगों की श्रद्धा इसमें जुड़ी हुई है और जब मंदिर को इस्थांत्रित या तोड़ने की बात आती है तो यह मैं रेलवे को चेतावनी हम देने आए कि यहाँ पर सिर्फ हमारे यह समस्त मुस्लिम समाज भी साथ खड़ा हुआ है हम महें जी को यश्वासन देना चाहते ही कि समस्त मुस्लिम समाज की लोग भी साथ खड़े हुए है अगर बुल्डोजर चलेगा तो सबसे पहले शबाना कंडिलवाल बुल्डोजर आगरा में राजवमंडी स्टेशन से चामुंडा देवी का मंदिर शिफ्ट करने के मामले ने तूल पकड़ लिया है जोह डियारेम कारियाले में विश्वे हिंदू परिशत और बजरंग दल के कारेकरताओं ने जम कर हंगावा किया और जिसको लेकर जियारेम और हिंदुव समस्याएं हैं सेफ्टी से रिलिटेट वहाँ पर राजा की मंदी में सेफ तरीके से ट्रेन चले और पैसेंजर आकर उत्रें वो हमने अपनी बात रखी और हमने बताया कि वो मंदीर का जो एक हिस्सा है वो उसमें उस समस्या का कारण बना और यह भी बात हुई कि यह सब च चंता के हित में हम लोग सब काम कर रहे हैं ट्रेन जिस तरीके से अभी फंक्सन कर रहा है उसी तरीके से फंक्सन करें यह सब के हित में है क्योंकि आगरा के जो पैसेंजर्स हैं उसको यूज करने की बात है एस आए कि जो की तीन सो साल पुराना मंदिर राजा मंदी स्टेशन परसर में जो की रेलबे से पहले का बना हुआ उसको अडाने के लिए धिया नेम साबने एक अपना ट्विट कर दिया और चस्पा लगा दिया इनोंने कई हिंदूों की आस्ताओं को जात खिलवार गिया इसलिए आज 59 का पाट का तो यह रहा कि इनकी घुद्धी सुद्धी के लिए 59 का पाट किया लिया और निरंतार आप लोगों के माध्यम से ही कहना चाहेंगे कि चामंडा देवि मंदिर रडाना तो जो कि दिवा अगर उसकी तरफ इसी ने आख आकर विजे रहा तो अन्या कि अगर मंदिर परतर में किसी भी प्रिकार की कोई भी आनी होती है तो बजरंगल उग्रांदोलन के लिए तैयार है पुर्वांचल एक्सप्रेस वे पर एक माई से टोल लगेगा बता दे कि पुर्वांचल एक्सप्रेस वे पर यूपीडा ने तेरा टोल पॉइंट बनाए और हादियर और अलीगड के महुर कला में दो मुख्य टोल है एक्सप्रेस वे पर बीच के एंट्री पॉइंट पर खबल लखनौ से हैं जहां पर मदर्शों की जाच पर चेर्मेन मदर्सा बोड के डॉक्टर इफ्तिखार एहमद जावीद का बयान सामने आया है। आज में पूरा सहयो कर सकते हैं। किसी को भी उखाने का हट न रहें। मेरा यही मकसद है कि मदर्शे में पढ़ने वाले 20 लाग बच्चों की साथ नियाय हो। किसी भी किसम के सरकारी पैसों का बंदर बाट न हो। जिस तरह शिकायते आई थी कि बहुत सारे मदर्शे कागजों पे चल रहे हैं। बहुत सारे मदर्शे ऐसे हैं जो मदर्शा नियमामली के विवरीत काम कर रहे हैं। मदर्शे कोलने का हग सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम और संकिक समाज को है। जब कि सुनने में आया हैं शिकायते मिली हैं कि बहुत सारे अनुट खबर राज़ानी लखना उसे है जो है तक्नीक से सहकारी समितियों का आधूनी करड के कारिकरम का यूजिन किया गया। को बता दे कि इस कारिकरम में अपरमुक्य सचिव सूचना नवनीत सहगल महामंतरी प्रवीड सिंग जादाउन के साथ साथ कई बड़े अधिकारी। मुख्यातिती के तौर पर शामिल हुए वहीं आपर मुख्य सचिव सूचना नवनीत सहगल ने उत्तर प्रदेश में सहकारितान दोलन के सफल ना हो पाने की वज़ा बताई तक्नीक का उप्योग प्रशाशन में करके प्रदेश सरकार ने एक बहुत बड़ी करांती लाई है पिछले पांच वर्षों में सामन जो लेखती है उसकी जिन्दगी में उसकी जीवन में कितना अच्छा सुधार आया है वो तक्नीक के साहरे आया है अब पेंचन जो है वो गरीब के खाते में सीधे रासर होती है जो भी सरकार से बेनिफिट्स हैं किसान को है वो भी सीधे उसके खाते में जा रहा है और वो तक्नीक का उप्योग है तकनीक का उप्योग पारदर्शिता के लिए बहुत अवश्यक है सरकारी खरीद में पारदर्शिता हो रही है जैम के माद्यम से पूरे देश में सबसे अधी खरीद वरार्सी के बेच्चु में छात्रों का अंदोरन लगातार जारी है चात्रों ने वीसी अवास के सामने अनोखा प्रदर्शन किया इसी के साथ चात्रों ने वीसी अवास का गंगा जल से शुद्धी करड किया प्रदर्शन के दवरान चात्रों ने मुंडन करा कर विरोध जटाया खबर राइबरेली से है जहां चोरों ने घर को फिर अपना निशाना बनाया त्रेपुला चौकी के चौंद कदमों की दूरी पर रेटाइड पीसे सधिकारी इनरजीत सिंग चोहान के घर पर चोरों ने करीब लाखों की चोरी की घटा को अंजाम दिया जिसके बाद पीडित ने पुलिस को शिकायत पत्र दिया और बताया कि चोरों ने नगभग डेड़ लाख का नुकसान किया बता दे कि पुलिस से उस मामले की चानवीन शुरू की कबर फरूखाबाद से है जोहां अमरतपुर तहसील परिशर में ग्राम पहरियों का सफाई करते हुए वीडियो सामने आया वही नियुक्त ग्राम पहरियों ने बताया कि उन्हें तहसील में सफाई करने के लिए बुलाया गया मामले पर SDM अमर्दपुर ने ग्राम पहरियों के तहसील में सफाई करने के मामले पर इंकार किया वही ग्राम पहरी ने मामले पर SHO अमर्दपुर ने कहा है कि चौकी में सफाई करने के लिए किसी भी ग्राम पहरी को नहीं भीजा गया पुलिस को चोगी दारी समय करते हैं यह पो यह कुछिनगर में पुलिस और मदमा्ष के बीच मुटभेड़ के दौरान मदमाष के पैर में गोली लग गई इसके बाद घाल बदमाष को पुलिस ने गिरफतार कर लिया पुलिसी रास्त में मदमाष के पास से तमंद्च गाजवाबाद के सहीवा वाप थाना छेतरे के शालिमार गार्डेन लाके में युवक की संदग्द परस्थितियों में मौत हो गई मृतक के परिजनों का कहना है कि मृतक को उसकी एक परिचित महिला ने अपने घर पर गुलाया था इसके बाद ही युवक की मौत हो गई पिडित परिवार वालों ने ये भी जोँगारी दी है कि आरोपी महिला से युवक तीन साल से संबंद में था फिलाल इस पूरे मामले में परिवार वालों की शीकायत पर पुलिस ने आरोपी महिला को गीरफ़तार कर लिया है हिरासत में आरोबी महिला से पुलिस की पूस्ताश लगातार जौरी है पुलिस का कहना है कि जल्दी मामले में खुलासा किया जाएगा थाना च्छेतर साइवाबाद के सालिमार गार्डेन एरिया में उदीत उपाद है जिसकी उमर लगभग 22 वर्स है कल एक महिला के घर पहुँचा जो जैसा महिला का कहना है कि वो सराप के नसे में था और महिला से जो हमनों की बात हुई है कि उसके साथ इलिसिट रिलेशन में करीब डेड़ साल से रह रहा था इनके बीच में कुछ बाचीत हुई, बाचीत के दारान ही उसको चाकू लगा है महिला ने ही ले जा करके इसको admit कराया है होस्पिटल में और उस दारान इसने महिला के दौरा इसके मापाप को भी फोन किया गया है करीब तीन बजे के लगभए इनके माबाप जी टेवी होस्पिटल पहुंचे हैं सुधात नगर में सोजी सर्विलांस और थाना जोगिया उदैपूर पुलिस की सयुक्त टीमों ने एक्शन लिया है सुधात टीमों ने पांच अंतर राजी वाहन चोरों को पकड़ने में सफलता हासिल की है पकड़ेगा शातिरों के पास से कार तीन बाइक और साथ मुबाइल फोन के साथ कार तूस तमन्च बरामत किया गया है पता देगी गिरबतार हुए शातिरों में से दो बिहार और तीन यूपी के रहने वाले है अंतर राजी ये गैम का परदा फास किया है पुलिसमें जो हो गिया कि पुलिसमें आज भूर में चेकिन करते हुए सब्सक्राइब को गाड़ी को रोग कर दो उसके दस्तावे जो की डिमांड की गई तो लोग नहीं दिखा पाई जब पूछताच की गई तो उनमें से दो लोग 먹을 के रहने वाले थे जिभान और भॉपार ईबंसक्की रहने वाले मस्की तर्ट को सांभी-क रहने वाले थे ज़्पत सिधार नगर वते में इनका आपराद के पिखहा उनमें पडिया में भी वाहन व्याराज मैं मीत दिया न्याम परदा इसके अलावा कि खबर संबल से है जहां मुरादाबाद जेल में बंद एक Haguki बॉद हो गई जिसके बाद जेल में हडकम बच गया मोथ की खबर सुनते ही परिजयनों में कह्राम मच गया जिसके बाद परीजनों ने चंद पुलिस आई थी कोछवाली से उन्हों ने यह कहा था कि और इलाल जो है वह एक्सपायर हो गया और मुझे से यह कहा था कि जाकर डेट वोटी ले आप फिर मैंने उनसे पूछा मैंने पोस्टमाटम होगा फिर दुबारा के यहां पर यह सब लोग इखटे हो गए जेल में ऐस जिला कारागार मुरादाबाद में 29 तारिक की शाम के करीब इस युग की किसी बीमारी के कारण मृत्यू हो गई परजनों की प्रहना पत्र पर रात में ही इसका पोस्टमाटम कराया गया पोस्टमाटम में मृत्यू का कारण इस पश्ट नहीं हुआ है वो बिसरा प्रिजर्व किया गया है इस पूरे मामले की नियमान सार जुडीशल मेश्टेर खबर औरिया के सदर कोटवाली छेतर से है जहां एक युवक की संदग्द हालत में मौत का मामला सामने आया है आपको बता दे कि युवक शाम को अपने चुवेल की रखवाली के लिए गया था और सुबह तक घर वापस नहीं लोटा जुसके बाद युवक का शौपेड प वालों ने भेनिसपक्र ज़ाज की मांगी है पर इसको है किसी ने क्योंकि उसका कोई भी विवाद कोई भी घर में कुछ मझे अनला के समझनी आपको समझ पेड़ों के पांव इसको कोई विवाद भी है बिचेद भी है बिल्कुल हस्ता खेलता हुगा मेरे पास सारी उसकी सुबह साम की रिकॉर्ड गए है ऐसा कभी लगा ही नहीं अभी जो सबस्क्राइब किया है पोस्मॉडम के बाद फिर मैं देखता हूं क्या है बैट के पता जी से डिसकंस करके देता है यह कितने समय की गटना है यह तो मैं सामको नौ बजे आया यहां वैल टू पिलेट ने सुबह मुझे सूचना मिली मैं सो के जगा छोटा वाला भाई ने बताया मिरतक का नाम क्या है रतनेश राजकमार मामला तो एक पिलेटा था मामला क्या बता रहें किसने क्या कुछ किया है क्या हूँआ आपने प्रिक्श् प्रसम द्रिश्टिया यात्मत्य का मामला बता रहे हैं लेकिन पूरे मामले की शामिक दी जा रही है और वेज़ दिया गया है जो भी तर्थे सामने आएंगे उसके काड़िक लिए परजिनों का आरोप है और क्या तहरी दीदी परजिनों ने यह कहा है कि जांच कर सरावसे क खबर अमेठी से हैं जोहां बदहाल विदुद विवस्था से विहाल लोगों ने जोड़दार प्रदर्शिन किया और असक्रो महिलाओं ने अधिक्षड अभियंता कार्याले का घेराव किया और विदुद सप्लाई बंद होने के बाद विदुद भाग पर तिन घंटे की आघोशित का टौती का गंभीर आरोप लगाया और कहा कि अगर विदुद विवस्था को ठीक नहीं कराये गया तो बड़ा अंदोलन किया जाएगा हमारा नाम है रीता सिंग इस समय बिजली की वेवस्था की घड़बर चल रही है और अमेठी जनपद में एक एगरिकल्चर की फीडर के नाम से तीन घंटे की रोज कटवती हो रही थी उसके लिए हम लोग आये हुए थे और जिसमें इसडियो साहब अधिचन वियंता और यही सब सब लोग आये उस पे लोग निरने लिये हैं कि जो एगरिकल्चर के नाम से तीन घंटे की लाइट करती थी वो ऐसी अपकटवती नहीं हो बाकि जो इनका रोश्टिंग का समय है वो सरकार से ही गड़बर चल रहा क्योंकि सरक प्रात्न पत्र देकर वेतन दिलाने की मांग की है जलाध्यक्ष उमामिश्रा की अगवाई में आशाओं ने सीच्च अधिक्षक और विधायक श्रावस्ती को प्रात्न पत्र देकर वेतन दिलाने की मांग की है आशाओं ने बताया कि वेतन न मिलने से हमारा परिवार भु पॉर्ट पॉन की समस्टेज्ट रहा है इतना पाइसा जार रहा है लेकिन यहां की मुलेंग शेहर में तमंचे पर डिस्को का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वारल हो रहा है इस वारल वीडियो में युवक के हाथों में तमंचा लहराते हुए जौम कर डांस किया ये वारल वीडियो रामखाट थाना छेतर का बताया जो आ रहा है अभी तक की खास खबरों में इतना ही देश-दुनिया की और ताज और तरीन खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार